देखो बच्चों देखते देखते एक पूरा साल निकल गया और अब समय आ गया है कि हम और आप एक दूसरे को क्या कहें, बाय बाय। अब आप एक नई क्लास में आ गए हो, नई टीचर्स मिलेंगी आपको, नए लेसन्स मिलेंगे आपको पढ़ने के लिए, नई नई जानकारियाँ आपको मिलेंगी, नई नई चीजें आप करोगे और नए नए आपको अनुभव यानी एक्सपीरियंसेस होंगे, है ना। लेकिन जाने से पहले मेरी एक बात को आप क्या करोगे, गांठ बाँध कर रख लोगे। गांठ बिल्कुल ऐसे बांधना जैसे मैं बाँध रही हूँ। और गांठ जो है वो बांधे, उसमें क्या बांधोगे भाई, एक सीख। और ये सीख मैं आपको एक कहानी के माध्यम से देने वाली हूँ, ठीक है। तो क्या करना है आपको, इसे गांठ बाँध के रखनी है मेरी सीख को। तो इस सीख को जानने के लिए कहानी सुनना शुरू कर दीजिए। कहानी है एक राजा की। और देखो, जैसा कि राजा होते थे वो क्या करते थे, अपने राज्य के कोने-कोने में जाकर अपनी प्रजा का हालचाल पता करते थे। देखो उस जमाने में न रेडियो था, न टीवी था, है ना, न्यूज़ चैनल्स भी नहीं थे। नहीं तो राजा जो है न्यूज़ चैनल्स ऑन कर लेते और उनको पता लग जाता कि कहाँ क्या चल रहा है। लेकिन तब ऐसा तो था नहीं, तो राजा को खुद ही जाना पड़ता था। और राजा भेस बदल के जाते थे, वरना लोगों को समझ में आ जाता अरे राजा आए तो उनको कुछ थोड़ी ना पता लगता। तो राजा जो है अपना रूप बदल कर जाते थे, साथ में सिपाही भी जाते थे कि भाई ऐसा ना हो कोई राजा को ही उठा के ले जाए, है राजा को नुकसान पहुँचा दे, तो ऐसा नहीं होना चाहिए ना। तो सिपाही भी साथ चलते थे और सिपाही भी अपना रूप बदल कर चलते थे। तो भाई ऐसी राजा जो है अपने राज्य का भ्रमण करने यानी घूमने निकले और घूमते घूमते एक ऐसी जगह पहुँच गए जहाँ पे एक इमारत का निर्माण कार्य चल रहा था, मतलब एक बिल्डिंग बन रही थी। और मजदूर लोगों ने अपना काम खत्म कर लिया था और उसके बाद वो अब एक लाइन में लगे थे और सब अपनी अपनी मजदूरी ले रहे थे। तो एक मजदूर ने अपनी मजदूरी ली, उसको पोटली में डाला और चलने लगा। राजा ने उसको पकड़ लिया। राजा ने कहा, सुनो भैया, मुझसे बात करोगे? मजदूर बोला, हाँ क्यों नहीं, कर लूँगा। राजा बोले, देखो ऐसा है, मैं जानता हूँ तुम थके हुए हो, बहुत काम कर रहे थे, लेकिन मैं तुम्हारा ज्यादा समय नहीं लूँगा। तो मजदूर बोला, नहीं नहीं ऐसी कोई बात नहीं है, मैं तो भी आठ घंटे और काम कर सकता हूँ। राजा बोले, वाह। खैर दोनों जाके पेड़ के नीचे बैठ गए। राजा ने पूछा, आ, ये जो मजदूरी तुम्हें मिलती है वो पर्याप्त है? पर्याप्त यानी काफी, इनफ। तो मजदूर ने कहा, हाँ काफी है। राजा ने पूछा, कितने मिलते हैं तुमको, मजदूरी कितनी मिलती है? मजदूर ने कहा, चार रुपया।
राजा बोले, कैसे खर्च करते हो? मजदूर बोला "हम्म, एक रुपया खाता हूँ, एक रुपया कर्ज देता हूँ, एक रुपया कर्ज चुकाता हूँ और एक रुपया फेंक देता हूँ। अब राजा चक्कर में। राजा बोले, समझ नहीं आया मुझे। तो मजदूर बोला, देखो, मैं पढ़ा लिखा तो हूँ नहीं, मगर मुझे पहेलियाँ बनानी बहुत अच्छी लगती है, सो मैंने पहेली बना ली। तो राजा बोले कि अच्छा वो तो ठीक है, पहेली का उत्तर भी तो बता दो। तो मजदूर ने कहा, भाई ऐसा है, एक रुपया खाता हूँ मतलब एक रुपए में अपने परिवार के लिए भोजन जुटाता हूँ ताकि वो खाएँ पिए सेहतमंद रहे। एक रुपया कर्ज देता हूँ यानी अपने बच्चों पर खर्च करता हूँ ताकि जब मैं बूढ़ा हो जाऊँ तो वो मेरी देखभाल कर सके। एक रुपया कर्ज चुकाता हूँ मतलब अपने माता पिता पर खर्च करता हूँ क्योंकि बचपन से लेके अभी तक उन्होंने ही मुझे पाला और पोसा, तो मेरा फर्ज बनता है ना कि मैं अब उनका ध्यान रखूँ। और एक रुपया फेंक देता हूँ मतलब उसे दान कर देता हूँ। अब आई समझ में? अरे भाई राजा तो बहुत प्रभावित हो गए, इंप्रेस हो गए। राजा ने कहा, भाई अच्छा इस पहेली का हल तुम नहीं बताना किसी को भी। मजदूर बोला, क्यों, तुम कहीं के राजा हो कि तुमने कहा और मैं मान लूं? राजा बोले, मैं राजा ही हूं। और उसके बाद उन्होंने अपना परिचय दिया। और अब तो मजदूर बोला, ठीक है, मानना ही पड़ेगा। फिर राजा ने क्या किया, सौ अशरफियां मजदूर को दी। अब ये अशरफी मतलब क्या, सिक्के। देखो अपन ने पढ़ा था ना कॉइन्स, रुपीस, याद है? तो अभी वाले कॉइन्स के जैसे ही कॉइन्स होती थी, लेकिन वो सोने की बनी होती थी या चांदी की बनी होती थी, पता है? तो वो राजा ने उसको इनाम में दी और बोले कि तुम ना जब तक सौ बार मेरा चेहरा ना देख लो तब तक किसी को भी ये पहेली का हल नहीं बताना। मजदूर मान गया। मजदूर अपने रास्ते गया और राजा अपने रास्ते चले गए। अगले दिन राजा ने अपने दरबार में सबसे पूछा, ये पहेली सुनाई कि भाई एक मजदूर है, वो एक रुपया खाता है, एक रुपया कर्ज देता है, एक रुपया कर्ज चुकाता है और एक रुपया फेंक देता है। पहेली बुझाओ, क्या मतलब है? अरे भाई सब लोग बहुत चक्के, अब सब सोच रहे हैं, सोच रहे हैं, सोच रहे हैं, किसी को नहीं सोच। तो राजा ने कहा, मेरे राज्य में कोई अकलमंद नहीं है क्या? तो भाई अगले दिन का इंतजार करते हैं, ऐसा सोच के वो चले गए। अब एक मंत्री ना बहुत होशियार था, उसने क्या किया जानते हो? राजा के जो सुरक्षा कर्मी थे ना, यानी जो राजा के साथ साथ चल रहे थे, उनसे जाके पता कर लिया राजा कहाँ कहाँ गए थे। बस फिर क्या था, वो उसको मिल गया वो मजदूर। मजदूर से पहेली का जवाब भी मिल गया। अगले दिन दरबार में मंत्री ने जवाब दे दिया। अरे, ये जवाब यानी उत्तर सुनकर राजा तो बहुत गुस्से में आया। उसने कहा अपने सिपाहियों को, जाओ उस मजदूर को पकड़ के ले आओ, बुला कर लाओ उसको। ठीक है भाई, मजदूर को बुला कर लाया गया और राजा ने मजदूर से पूछा कि क्यों? तुमने अपना वादा तोड़ा? तुमने कहा, तुमसे कहा गया था ना, तुमने वादा किया था कि जब तक तुम सौ बार मेरा चेहरा नहीं देखोगे, तुम पहेली का हल नहीं बताओगे तो फिर तुमने वादा क्यों तोड़ा? मजदूर ने कहा कि <coughs> राजन, मैंने कोई वादा नहीं तोड़ा है। राजा बोले, ऐसा कैसे हो सकता है? <coughs> बोले, ऐसा है, मैं आपको पूरी बात बता देता हूँ। <coughs> आपके मंत्री मेरे पास आए और उन्होंने मुझे जो है एक थैला दिया, उसमें दस अशरफियाँ थी तो उन्होंने पहेली का उत्तर पूछा तो मैंने उनको नहीं बताया। फिर उन्होंने मुझे दस अशरफियाँ और दी, मैंने फिर भी उत्तर नहीं बताया। उन्होंने मुझे दस अशरफियाँ और दी, मैंने फिर भी उनको उत्तर नहीं बताया। ऐसे करते करते उन्होंने मुझे सौ अशरफियाँ दी, फिर मैंने उनको उत्तर बता दिया। तो राजा बोले, देखा, तुमने वादा खिलाफी की ना, तुमने वादा तोड़ा ना? तो मजदूर बोला, नहीं, मैंने कोई वादा नहीं तोड़ा। राजा बोले, ऐसे कैसे हो सकता है? मजदूर ने कहा, आपने कहा था मैं तब तक पहेली का उत्तर ना बताऊँ जब तक मैं आपका चेहरा सौ बार ना देख लूँ। अब हर अशरफी पे आपका चेहरा बना हुआ है, तो जब मुझे सौ अशरफियाँ मिली तो मैंने आपका चेहरा सौ बार देख लिया, और जब मैंने आपका चेहरा सौ बार देख लिया तो मैंने पहेली का उत्तर दे दिया। अरे भाई, राजा तो मतलब क्या बोले, मजदूर की अकलमंदी देखकर इतने खुश हुए, इतने खुश हुए कि क्या बात। बोले, वाह, कितना अकलमंद है ये मजदूर। अपनी बुद्धि के बल पर इस मजदूर ने और अशरफियाँ कमा ली थी। तो भाई बच्चों, बहुत ज्यादा तारीफ, बहुत ज्यादा प्रशंसा इस राजा ने मजदूर की की और उसको फिर बाद, बाद में बहुत इनाम भी दिया, बराबर इनाम देते रहे। तो मेरी जो सीख है आपके लिए वो ये है कि बुद्धि, ये जो आपकी बुद्धि है ना, ये आपका सबसे बड़ा, मालूम है क्या है, एसेट। एसेट बोले तो सबसे बड़ा खजाना, आपकी सबसे बड़ी, सबसे स्ट्रांग चीज है। अगर आपके पास बुद्धि है तो आपके पास पूरी दुनिया है, पूरी दुनिया आपकी मुट्ठी में है। तो इस बुद्धि को बढ़ाने का काम लगातार करते रहिएगा।
समझ गए? और बुद्धि बढ़ाने के लिए आपको क्या करना पड़ता है? आपको बहुत सारी किताबें पढ़नी होती हैं। बुद्धि बढ़ाने के लिए आपको बहुत सारा ज्ञान अर्जित करना पड़ता है, मतलब बहुत सारी इंफॉर्मेशन आपके पास होनी चाहिए। और इंफॉर्मेशन कहाँ से आएगी? किताबों से। तो किताबें पढ़िए, ऐसी ऐसी चीजें करिए जिसमें आपकी बुद्धि बढ़े, यानी ऐसे ऐसे प्रॉब्लम्स को सॉल्व करिए जिनसे आपकी बुद्धि जो है वो बढ़ती जाए। ऐसे ऐसे प्रश्नों का उत्तर दीजिए, सोचिए, जिससे आपकी बुद्धि इस्तेमाल होती रहे, खाली नहीं बैठिए। ये मोबाइल और टीवी और कंप्यूटर गेम्स थोड़े बहुत अच्छे हैं, लेकिन आपको सबसे ज्यादा काम क्या करना है? आपको ऐसे काम करने हैं जिसमें आपकी बुद्धि का इस्तेमाल यानी उपयोग होता रहे, क्योंकि जितना ज्यादा आप बुद्धि का इस्तेमाल करेंगे उतनी ज्यादा आपकी बुद्धि बढ़ती जाएगी। तो बच्चों, मेरी ये सीख बिल्कुल मत भूलना, बुद्धि को लगातार बढ़ाते रहना। समझ गए? अच्छा, तो अब bye bye, take care of yourself, अपना बहुत ध्यान रखना और लगातार आगे बढ़ते रहना। अपनी बुद्धि के बल पर बहुत सारे इनाम, बहुत सारी प्रशंसा पाते रहना। Love you, love you.